केजरीवाल जी पे कोई इंटरेस्ट नहीं है ज़्यादा।
जी।
हमारे तो महाराज जी हैं योगी जी, उनसे हमारे लिए बहुत कुछ किया है।
हम्म,
हमारे उत्तर प्रदेश में किसानों का बिजली बिल फ्री किया है ट्यूबवेल का, जो किसने किसी ने भी नहीं किया।
जी। जी।
माननीय मुलायम सिंह जी रह लिए, मायावती जी रह ली, akhilesh yadav जी रह लिए, किसी ने बिजली मतलब किसानों का बिल माफ नहीं किया और यहाँ योगी जी ने सब फ्री कर दिया।
जी। जी। क्या नाम क्या है?
करण करण करण।
हाँ? करण। तो ये बताओ करण, अर्जुन कब आएंगे?
अर्जुन पता नहीं।
हाँ।
केजरीवाल में कोई इंटरेस्ट नहीं रखता हूँ मैं केजरीवाल से नहीं नहीं।
अच्छा। आ, मतलब उनकी राजनीति आपको भाती नहीं?
नहीं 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 नहीं।
अच्छा।
मुझे मोदी जी अच्छे लगते हैं, उनके काम अच्छे लगते हैं और योगी जी अच्छे लगते हैं, उनके काम मुझे पसंद हैं, उनके जो काम चले हैं हमारे यहाँ पे काफ़ी विकास किया है उन्होंने।
जी। चुनावी शंखनाद होने के बाद से खेत से लेके खलियान तक हर जगह चुनावी बतकही जो है वो शुरू हो गई है। जहां लोग बैठे रहते हैं चार, तो चुनावी का माहौल एकदम दिखाई देने लगता है, बातचीत होने लगती है कि आखिर सरकार किसकी बनने वाली है, 2024 में कौन आएगा, किसका रंग छाएगा, इन सब पर तमाम बातें होती हैं। एक ऐसे ही गांव में आ गए हैं, यहाँ चलते हैं, देखते हैं बैठकी में कि वहां बातचीत क्या हो रही है। गर्मी का माहौल है, लोग जो है आराम से, अ, दोपहर के समय में बैठे रहते हैं। आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ चौपाल चल रही है, कुछ युवा साथी हैं और कुछ गांव के ग्रामीण हैं जो आ, अप-, आराम से बैठे हुए बतकही कर रहे हैं। इन्हीं बातों में गांव की वो बातें निकलती हैं जो चुनाव को लेकर समीकरण तय करती हैं। अ, जब ये सब बैठे रहते हैं तो चुनावी चर्चा तमाम तरह की होती है। कोई कहता है कि इनकी सरकार बनने वाली है, कोई कहता है कि इनकी सरकार बनने वाली। तो असल में अगर नब्ज टटोलना है, तह तक जाना है, तो गांव में चलिए, गांव के लोगों से बातचीत करिए तो एकदम सटीक जवाब देते हैं, एकदम सही जवाब देते हैं। तो यहाँ तमाम लोग बैठे हुए हैं, इन लोगों से बातचीत करते हैं कि आखिर इस बार हवा किसकी, अ, चल रही है। जी, क्या नाम है?
जी मेरा नाम कृष्णा कुमार है, वैसे मुझे छोटू बुलाते हैं।
जी, करते क्या हैं आप?
खेती करते हैं, किसान लोग हैं।
जी, तो ब्रज में तो कृष्णा की धमक रहती है।
हाँ हाँ रहती है और रहेगी भी।
जी, रहेगी।
हाँ।
जी, लोग बिना कृष्णा के नहीं रह पाएंगे।
नहीं रह पाएंगे, नहीं रह
जी, तो अयोध्या तो हो गया है, काशी भी हो गया है, अब कृष्णा का मथुरा ही खाली है।
हाँ, इसकी अब के योगी जी अब के इसकी इसका ही नंबर लेंगे पक्का।
पक्का पता है?
यू योगी जी पे हमें पूर्ण विश्वास है, महाराज जी पे पूर्ण विश्वास है जी।
अच्छा। जी, कि कृष्णा जी का स्थान जो है भगवान कृष्ण का।
सब सबका ध्यान रखे हुए हैं वो।
अच्छा, क्या क्या ध्यान रखे हुए हैं, क्या लगता?
हाँ, जैसे अभी उन्होंने राम मंदिर का कराया, काफी सालों से 500 साल से अधिक हो गई।
जी। जी।
जैसे राम जी हमारे हिंदुओं के एक मुख्य वो थे, तो आस्थक थे, उनका वो कराया।
जी। जी।
अब जैसे कृष्ण भगवान जी हैं, उनसे भी आस्था है हिंदुओं की, तो उसका भी कराएंगे।
जी। जी।
जी। तो ये देखिए पहले ये बता रहे हैं कि अ, बहुत सारी चीजें जो है योगी जी ने कराई है यानी भाजपा के राज्य में जो है बहुत सारी चीजें हुई हैं। उसमें राम मंदिर को ये प्रमुख मुद्दा बना रहे हैं और बता रहे हैं कि भगवान कृष्ण की भी नगरी जहां पर भगवान कृष्ण विराजमान होंगे और जो उसका मामला है वो भी खत्म होगा। यहाँ पर बैठ जाते हैं और बैठकर जो है कुछ लोगों से बातचीत करते हैं। जी अ, क्या नाम है?
मेरा नाम जगवीर सिंह है।
जगवीर जी क्या करते हैं?
खेती बाड़ी का ही काम है अपना भी।
जी अ, अ, इस बार किसका रंग छाएगा पूरे देश भर में?
अब मोदी हैं और मोदी के अलावा है कौन है?
अच्छा वही रंग चढ़ा हुआ है।
हाँ मोदी।
जी क्या है खास बात क्या दिखती है आपको कै, क्यों मतलब लगता है कि मोदी जी का अ, शासन आने वाला है?
तीन सौ सत्तर की धारा कब से लागू थी? अब देखो हटी।
जी जी जी
हाँ, राम मंदिर का मुद्दा था कब से चल रहा था?
जी जी जी।
हो गया क्लियर?
तो ये मतलब बड़े मुद्दे जो हैं वो निपटाए हैं इसलिए आपको लगता है?
हाँ वैसे भी उन्होंने कई काम कई योजना ऐसी निकाली हैं सबके लिए सबका साथ सबका विकास।
जी जी जी
बहुत अच्छे काम कर रहे हैं उनके अच्छा है माहौल।
जी। तो पक्का लग रहा है कि मोदी जी आने वाले हैं।
पक्का मोदी जी आएँगे।
जी ये भाई साहब तो कह रहे हैं कि मोदी जी आने वाले हैं लेकिन राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि देश में बेरोजगारी बढ़ रही है देश में जो है युवा जो है वो नौकरी के लिए इधर उधर भाग रहा है। akhilesh yadav ने भी कहा कि विदेश में जा रहे हैं युवा तो ऐसी स्थिति में कैसे मोदी जी आने वाले हैं कैसे?
देखिए विपक्ष तो मतलब अपनी वो करेगा ही लेकिन मोदी जी जो कुछ कर रहे हैं वो काफ़ी बढ़िया कर रहे हैं।
अच्छा।
हमारे बराबर में मतलब जो है महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी का मतलब निर्माण किया उन्होंने और पूर्ण निर्माण हो चुका है उनका।
अच्छा। जी।
डिफेंस कॉरिडोर है उससे मतलब इंसान को मतलब और भी रोज़गार मिलेंगे। वो रोज़गार क्या है?
जी।
हमारे बराबर में तो रोज़गार का मतलब है।
जी मतलब रोजगार के साधन खुल रहे हैं।
हाँ बहुत खुल रहे हैं।
तो राहुल गांधी का जो आरोप है क्या वो मतलब विपक्ष के नेता के नाते है या फिर?
हाँ वो विपक्ष के नाते के नहीं मतलब वो ये है कि जैसे कि आप कोई कुर्सी पर नहीं है तो वो तो मतलब दूसरे की बुराई करता ही है वो।
हम्म। जी जैसे यहाँ आप लोग आराम से बैठे हुए हो और जगहों पर मैं देखता हूँ कि लोग की बतकही बातचीत चलती है। राहुल गांधी लेकिन कहते हैं कि मोदी जी देश में नफरत फैला रहे हैं और पूरे देश में नफरत है।
नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है।
जी।
देखो योगी मोदी ने तो मतलब जैसे कि जगह जगह गौशाला भी खोली है उन्होंने।
जी।
किसान के लिए बहुत कुछ किया है।
जी।
गाय बछड़ा जो मतलब फालतू घूमते हैं वो भी नहीं है यहाँ पे।
अच्छा तो लग रहा है कि प्रेम बह रहा है प्रेम की धारा बह रही।
मतलब काफ़ी काफ़ी ज़्यादा मतलब मोदी योगी जी का है।
जी अच्छा अरविंद केजरीवाल जेल में चले गए विपक्ष ये कह रहा है कि मोदी जी एक तरफा कार्रवाई करते हैं केवल एक ही वर्ग के लोगों को जो है जो उनका उनकी बात नहीं मानता या उनके सपोर्ट में नहीं आता तो उसे जेल भेज
नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है। देखो मतलब राशन भी सबको मिलता है तो वो अगर एक तरफा होता तो एक मतलब इंसान को मतलब देते वो तो सबको मतलब एक सामान दे रहे हैं राशन वो फ्री में भी दे रहे हैं वो तो।
जी। जी जी। जी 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 जी। अरविंद केजरीवाल पर आप कुछ कहेंगे कि जेल चले गए और जी, क्या नाम क्या है?
करण करण करण।
हाँ? करण। तो ये बताओ करण, अर्जुन कब आएँगे?
अर्जुन पता नहीं।
हाँ, करण और अर्जुन की बिना तो जोड़ी होती नहीं।
हाँ, जी जी आएँगे।
जी, करते क्या, खेती किसानी?
हाँ जी खेती किसानी स्टडी चल रही है।
अच्छा, पढ़ाई कर रहे हैं।
हाँ हाँ।
जी, क्या लग रहा है, क्या डेवलपमेंट है, क्या अ, विकास?
विकास सही हो रहा है मोदी जी की सरकार में सबको राशन फ्री है।
अच्छा।
ऐसे सड़कें टूटी फूटी थी वो भी बन चुकी हैं।
जी।
नाली फाली मतलब सही है विकास अच्छा हो रहा है।
जी।
हाँ।
जी मेरा नाम यशवीर सिंह है।
जी, क्या नाम है आपका? जी, करते क्या आप?
मैं खेती कर रहा हूँ।
जी, खेती बाड़ी ठीक ठाक चल रही है?
खूब अच्छी चल रही है मेरी।
अच्छा, इस समय क्या है, गेहूँ कटाई का सीजन आ रहा है?
हाँ जी जी।
जी।
अभी पंद्रह दिन में कटाई का शुरुआत हो जाएगी गेहूँ की। और वैसे भी मतलब जो है बुवाई चल रही है जो ऐसे मूंगफली की बुवाई चल रही है।
जी, जैसे ये अरविंद केजरीवाल ईडी की गिरफ्त में आ गए तो लोगों का ये कहना, विपक्ष का कहना है कि जानबूझकर जो है मोदी सरकार ये कार्रवाई कर।
मैं केजरीवाल में कोई इंटरेस्ट नहीं रखता हूँ मैं केजरीवाल से नहीं नहीं।
अच्छा। अ, मतलब उनकी राजनीति आपको भाती नहीं?
नहीं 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 नहीं।
अच्छा।
मुझे मोदी जी अच्छे लगते हैं उनके काम अच्छे लगते हैं और योगी जी अच्छे लगते हैं।
जी।
उनके काम मुझे पसंद हैं उनके जो काम चले हैं हमारे यहाँ पे काफ़ी विकास किया है उन्होंने। जैसे महेंद्र प्रताप अभी अभी भाई ने बताई कि महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी का निर्माण किया है और डिफेंस कॉरिडोर बनाया है और ये एयरपोर्ट भी बनाया है और हमारे यहाँ पे पनहटी पे भी मतलब जो है एयरपोर्ट बनाया है उन्होंने और जैसे कि ये ट्रांसपोर्ट भी बनाया है हमारे यहाँ पे बहुत अच्छा विकास किया है हमारे यहाँ पे।
हाँ। जी। जी। लेकिन अगर केजरीवाल जेल में चले गए तो उस पर बात नहीं करेंगे।
नहीं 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 वो वो जाने वो मैं उनमें इंटरेस्ट नहीं लेता हूँ।
जी, तो तमाम ऐसे लोग हैं जो मोदी जी पर बात कर सकते हैं, योगी जी पर बात कर सकते हैं, लेकिन केजरीवाल जेल में गए और विपक्ष का ये आरोप है कि एक पक्षीय कार्रवाई हो रही है, लेकिन उस पर बोलना नहीं चाहते हैं। जी, क्या नाम है आपका?
जी नरेश कुमार।
जी, नरेश जी, अ, आप भी खेती किसानी वाले हैं?
हम्म। जी किसान ही है सर।
हाँ, पगड़ी बांधे हैं, पसीना लग रहा है और पसीना जो है किसान को ही आता है।
हम्म, किसान ही है। जी जी।
हाँ हाँ हाँ, तो खेती बाड़ी चल रही मजे से?
जी बढ़िया चल रही है।
जी जी, केजरीवाल जैसे जेल में है और सब विपक्ष कह रहा है कि ये लोकतंत्र की हत्या है, गलत कार्रवाई है, आपको क्या लगता है?
जी हमें उनमें इंटरेस्ट ही नहीं है।
अच्छा, उस पर उन पर नहीं बोलेंगे।
जी नहीं बिल्कुल नहीं।
जी, अच्छा, उनके जो गुरु हैं अन्ना हजारे, जिसके साथ केजरीवाल जो है अ, साथ में रहे और आंदोलन किया साथ में हाथ पकड़ के, अन्ना हजारे तो पाक साफ हैं, उनका बड़ा जीवन समाज के लिए गया, तो वो उन्होंने भी केजरीवाल के बारे में कह दिया कि उन्होंने गलत किया है, बुरे काम का बुरा नतीजा। जी।
जब गुरु जब गुरु ने कह दिया है तो सभी को मान लेना चाहिए फिर तो।
अच्छा।
जब उनके गुरु ने कह दिया, राजनीतिक गुरु या कैसे भी गुरु हैं, गुरु तो वही है।
हाँ। हाँ।
जब उन्होंने कह दिया है तो सभी को मान लेना चाहिए। और वैसे भी हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में केजरीवाल जी पर कोई इंटरेस्ट नहीं है ज़्यादा।
जी।
हमारे तो महाराज जी हैं, योगी जी, उनसे हमारे लिए बहुत कुछ किया है।
हम्म, जी।
हमारे उत्तर प्रदेश में किसानों का बिजली बिल फ्री किया है, ट्यूबवेल का, जो किसने किसी ने भी नहीं किया।
जी।
माननीय मुलायम सिंह जी रह लिए, मायावती जी रह ली, akhilesh yadav जी रह लिए, किसी ने बिजली मतलब किसानों का बिल माफ नहीं किया और यहाँ योगी जी ने सब फ्री कर दिया।
जी। जी। अच्छा, बाबा पे एक कुछ लोग ये कहते हैं कि एक पक्षी कार्रवाई करते हैं, बुलडोजर एक ही पे चलता है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, बुलडोजर एक पे नहीं चलता, जो गलत करेगा उस पर तो चलेगा ही,
जी, गलत करने वाला नहीं बचेगा।
नहीं बचेगा और बचना भी नहीं चाहिए।
जी, अभी बदायूं में जैसे अ, हुई दो बच्चों की हत्या हो गई, अ, उस तुरे से यानी गला काट कर जो है उनकी हत्या हुई है, उस पर akhilesh yadav उस पक्ष का बचाव कर रहे हैं और जो पीड़ित परिवार है उसके बारे में कुछ नहीं बोल रहे।
ये तो गलत है ना, उन्हें akhilesh yadav जी को लगता है कि हमें यही वोट देंगे तो अब ये एक पक्षी कर रहे हैं वो, ये गलत है।
एक पक्षीय।
दोनों पक्षों का सुनना चाहिए और कानून के ऊपर भरोसा रखो, कानून जो करेगा उसे मानो।
जी। तो यहाँ ये बदायूं की घटना को लेकर इनका ये कहना है कि एक पक्षीय बात नहीं करना चाहिए। akhilesh yadav पर आरोप लगाया है कि वो एक पक्षीय कार्रवाई बात करते हैं और उन्हें लगता है कि एक पक्षी ही अ, उन्हें वोट करेगा। आपको क्या लगता है कि एक पक्षीय बात है akhilesh yadav की?
हाँ, वो तो लगता है एक पक्षी बात मतलब कर रहे हैं, दोनों पक्षों को सामने रख के बैठ के बात की जाती है, ऐसे नहीं।
अच्छा, नहीं, जिसने गला काटा, जिन लड़कों ने अ, जिसका इनकाउंटर हो गया, तो वो इनकाउंटर को भी गलत बता रहे हैं कि वो इनकाउंटर गलत हो गया, ठीक है, और जो पीड़ित परिवार है उसके बारे में बातचीत नहीं कर रहे, जो दो मासूम बच्चों की गला काट कर हत्या कर दी गई।
देखो, पीड़ित को मतलब फैसला दिया जाए और जो दोषी है उसको सजा दी जाए।
अच्छा जी। यहाँ लोगों का लब्बोलुआब यही कहना है कि कानून व्यवस्था ठीक हुई है, केंद्र से लेकर प्रदेश दोनों ने जो अ, डबल इंजन की जो सरकार है उस सरकार सही काम कर रही है और इसलिए आने वाला जो रंग चढ़ेगा वो भगवा रंग चढ़ने वाला है। आने वाला जो रंग चढ़ेगा यानी तीसरी बार यहाँ के लोगों का मत है। गांव में चौपाल में बतकही से जो बातचीत निकल कर आई है उसमें भी इन लोगों का मत है कि तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनेंगे।